श्रद्धा चैनल के समस्त दर्शकों को श्रद्धा पूर्वक नमन, हार्दिक वंदन, अभिनंदन। प्रतिदिन वेदवाणी कार्यक्रम में एक नया वेद मंत्र एक नए विषय के साथ लेकर के आपके बीच में उपस्थित होता हूँ और प्रयास रहता है कि विषय सामयिक हो, जिसकी उपयोगिता हो। आज जब मेरे राष्ट्र की सुरक्षा पर कई बार देखते हैं कि पड़ोसी राष्ट्र अपने अपने ढंग से उसका अतिक्रमण करने का प्रयास करते हैं, तो राष्ट्र की सुरक्षा अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती है। हम यदि अपने राष्ट्र में अंदर एक संभ्रांत नागरिक के रूप में सुरक्षित रहते हैं तो इसका केवल एकमात्र कारण होता है कि मेरे राष्ट्र के नेतृत्व ने एक शक्तिशाली सेना का निर्माण सीमाओं की सुरक्षा के लिए किया हुआ है। अर्थात जहां मेरे राष्ट्र के सैनिकों के हाथ में अत्याधुनिक शस्त्र हैं, आयुध हैं और उनके पास वह समस्त साधन उपलब्ध हैं जो एक राष्ट्र की सेना को शक्तिशाली सेना बनाने में सक्षम है, तो साथ ही साथ उन्हें एक मार्गदर्शन देने के लिए, कूटनीति देने के लिए एक शास्त्र का ज्ञाता नेतृत्व भी होता है जो उन सैनिकों को शस्त्र से लड़ने के लिए प्रोत्साहित करता है, लेकिन उसकी बुद्धि में शास्त्र का बल होता है। अतः जो आज विषय निकल करके आया वह है शस्त्र और शास्त्र, अर्थात सैनिक युद्ध शस्त्र लेकर के लड़ते हैं, लेकिन उन्हें लड़ने के लिए प्रोत्साहन देना, सैनिकों के बीच में समय समय पर जा करके उनके बारे में उनका कुशल क्षेम पूछते हुए उनको उत्साहित करना, मन्यु का भाव उनके अंदर देना, सात्विक क्रोध पैदा करना, ये राष्ट्र के नेतृत्व का कार्य होता है जो शास्त्र के माध्यम से इस कार्य को करता है। यदि मैं राष्ट्र को एक पुरुष मान लूं तो यदि मेरे भीतर शारीरिक बल है तो उस शारीरिक बल को कैसे प्रयोग किया जाना है उसके लिए बुद्धि बल और आत्मबल होना भी उतना ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि शारीरिक बल का सही सही प्रयोग मैं बुद्धि बल या आत्मिक बल के बिना कभी नहीं कर सकता। अतः शस्त्र है तो शास्त्र होना भी अत्यंत आवश्यक हो जाता है। यहां मैं इतिहास की एक बात करता हूं। अक्सर कहा जाता है और ऐसा लिखने के लिए मजबूर भी हुए इतिहासकार कि मेरे राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए अस्सी प्रतिशत जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने राष्ट्र के स्वतंत्रता संग्राम के उस यज्ञ में अपना सर्वस्व आहूत करते हुए अपने प्राण न्योछावर कर दिए, वह सभी के सभी अस्सी प्रतिशत क्रांतदर्शी देव दयानंद की राष्ट्रवादी विचारधारा से प्रभावित थे। चाहे मैं नाम लूं सरदार भगत सिंह का, चाहे पंडित राम प्रसाद बिस्मिल का, चाहे मैं नाम लूं लाला लाजपत राय का, या चाहे मैं नाम लूं सरदार पटेल का, मैं किसी का भी नाम लेता हूं स्वतंत्रता सेनानियों का, तो निकल करके आता है कि वह सभी के सभी स्वतंत्रता सेनानी कहीं ना कहीं किसी ना किसी भांति कालजयी ग्रंथ कहा, देव दयानंद द्वारा रचित कालजयी ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश, जिसे क्रांतिकारियों की गीता का नाम दिया गया, उस शास्त्र को पढ़ने के उपरांत ही उनके मन में राष्ट्र प्रेम की भावना एकदम से जैसे नदी में जल का प्रवाह तीव्र होता है वैसी भावना आई और उन्होंने राष्ट्र के स्वतंत्रता संग्राम के यज्ञ में अपने प्राण न्योछावर करते हुए सर्वस्व समर्पित कर दिया। इसीलिए कह सकते हैं कि यदि राष्ट्र की स्वतंत्रता का संग्राम क्रांतिकारियों ने शस्त्र को हाथ में लेकर के लड़ा तो उसके पीछे शास्त्र लेकर के क्रांतदर्शी देव दयानंद की विचारधारा खड़ी थी, आर्य या, यानी श्रेष्ठ विचार खड़े थे, वह राष्ट्रवाद खड़ा था, वैदिक राष्ट्रवाद की वह भावना खड़ी थी। आइए अब मैं मंत्र लेता हूं और फिर अपनी बात को तीव्रता से आगे बढ़ाता हूं। मंत्र है ऋग्वेद का, यस्मात् इंद्रात् बृहतः किंचन ऋते विश्वानि अस्मिन् संभृताधि वीर्या जठरे सोमम तन्वी सहो महो हस्ते वज्रम भर्ती शीर्षणी कृतम। अर्थात यस्मात् जिस बृहत महान इंद्रात ऋते इंद्र के बिना इम यह जगत किंचन क्या कुछ है, अर्थात कुछ नहीं है। हम कभी पूछते हैं ना कि क्या है, तो कुछ भी नहीं है। अस्मिन इस इंद्र में विश्वानी सारे वीर्या पराक्रम अधि संभृता एकत्र संगत हैं। जठरे पेट में सोमम सोमरस तन्वी शरीर में सह बल मह तेज हस्ते हाथ में वज्रम वज्र शीर्षाणी। यहां अब आता है शास्त्र, सिर में क्रतुम ज्ञान विज्ञान भरती रखता है। अर्थात जिस इंद्र के बिना ये जगत कुछ भी नहीं है, उस इंद्र में पराक्रम एकत्र संगत है। पेट में औषधि युक्त सोमरस अर्थात बल देने वाला भोजन ग्रहण करते हैं, शरीर में बल है, हाथ में वज्र आयुध हैं, लेकिन साथ ही साथ जब शारीरिक बल या शस्त्र बल की बात कही, वहां सबसे ऊपर रखा शास्त्र बल को, अर्थात शस्त्र का प्रयोग कैसे, कब, कहां, किस प्रकार किया जाना है, वह शास्त्र बल होना अत्यंत आवश्यक है। आइए अब आगे बात करता हूं। बिना शास्त्र के शस्त्र का चलना ठीक प्रकार से चले ऐसा संभव नहीं होता। जैसे किसी भी आयुध सामग्री को चलाने का प्रशिक्षण सैनिकों को दिया जाता है, ठीक उसी प्रकार सेनाओं के सेनापति या उनसे भी ऊपर राष्ट्र का नेतृत्व किस समय किस प्रकार से सेनाओं का किस चक्रव्यूह की रचना करते हुए कहां आक्रमण करना है और कहां नहीं करना है, ये शास्त्र आधारित निर्णय राष्ट्र के नेतृत्व द्वारा लिए जाते हैं। जैसे सर्जिकल स्ट्राइक करने का शास्त्र सम्मत निर्णय, घर में शत्रु को उसके घर में घुसकर मारने का जो निर्णय शास्त्र सम्मत, ये राष्ट्र का नेतृत्व लेता है। सैनिकों के हाथ में शस्त्र हैं, लेकिन राष्ट्र के नेतृत्व के बुद्धि में शास्त्र है, और शास्त्र और शस्त्र जब मिलकर चलते हैं तभी राष्ट्र की सुरक्षा कर पाते हैं। उस महान इंद्र के बिना ये संसार कुछ नहीं है। उस इंद्र में सारी सामर्थ्य एकत्रित है। वह पेट में सोमरस अर्थात औषधि युक्त भोजन, शरीर में बल तेज, हाथ में वज्र और सिर में ज्ञान और विज्ञान रखता है। ऐसा ही सैनिक मेरे राष्ट्र की सीमाओं की सुरक्षा कर सकता है। तो निकल करके पांच गुण आते हैं: अनुपम वीर पराक्रमी एक, सोमरस पीने वाला दो, शरीर में तेज और बल हो, शारीरिक बल हो तीन, हाथ में वज्र हो, आयुध हो चार, लेकिन इन चारों से ऊपर सिर में ज्ञान और विज्ञान हो अर्थात शास्त्र हो। जीवात्मा रूपी शरीर का अधिष्ठाता, जैसे आत्मा है, जीवात्मा इस शरीर का अधिष्ठाता है, वैसे सेना के लिए सेनापति है। ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियां इसके सैनिक हैं। जीवन रूपी युद्ध में भी यदि हम सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो शारीरिक बल के साथ साथ बुद्धि बल और आत्मिक बल चाहिए, और राष्ट्र की सुरक्षा के लिए भी ऐसा अत्यंत आवश्यक है। इसीलिए कहा था एक बार कि जब बहुत कमजोर बच्चे गए स्वामी विवेकानंद के पास और कहने लगे कि स्वामी जी हमें आप अध्यात्म का ज्ञान दो, हमें गीता का ज्ञान दो, तो उन्होंने कहा जाओ पहले फुटबॉल खेलो, पहले शारीरिक बल पैदा करो। शारीरिक बल होगा तभी आत्मिक बल आएगा, और आत्मिक बल होगा तभी बुद्धि बल प्राप्त कर पाओगे। शस्त्र तभी काम में ला सकोगे जब बुद्धि में शास्त्र होगा। बुद्धि निर्णय लेने की अवस्था में होगी तभी शस्त्र का कहां, कब, कैसा, क्या प्रयोग किया जाना है, ऐसा सीख पाओगे, अनुपम वीर पराक्रमी तभी बन पाओगे जब सात्विक औषध युक्त भोजन करते हो। शरीर में तेज और बल है, हाथ में वज्र है, लेकिन इन सभी को कंट्रोल करने वाला, इन सभी को अपने नियंत्रण में रखने वाला बुद्धि बल है। अतः इन सभी बलों से ऊपर जाकर के बतला दिया गया कि बुद्धि बल के बिना, शास्त्र के बिना शस्त्र का महत्व बहुत कम हो जाता है, लेकिन दोनों मिलकर के ही एक जमा एक ग्यारह बनते हैं। शस्त्र के बिना शास्त्र का भी उतना महत्व नहीं है। शास्त्र आता है लेकिन शारीरिक बल नहीं है, युद्ध में नहीं जा सकते, वीर या पराक्रमी नहीं है, सोमरस नहीं पीते हैं, औषधि युक्त पुष्टिकारक भोजन नहीं करते हैं, तो शास्त्र का, केवल शास्त्र का ज्ञान भी काम में नहीं आता है। इसीलिए कहा कि शस्त्र और शास्त्र दोनों एक साथ चलें तभी राष्ट्र की सुरक्षा संभव है। और यदि विभक्त कर दिया तो स्पष्ट रूप से कहा कि मेरे सैनिकों के हाथ में शस्त्र हो, उन शस्त्रों को चलाने का कौशल उन्हें ज्ञात हो, प्रशिक्षित हो, और मेरे राष्ट्र के नेतृत्व के बुद्धि में शास्त्र हो, अर्थात वह समय पर निर्णय ले सके। ऐसा ना हो कि सेना तो है, पराक्रमी भी है, लड़ना भी चाहती है, लेकिन नेतृत्व कमजोर है, निर्णय नहीं ले पाता, तो निश्चित रूप से तब भी सीमाओं की सुरक्षा नहीं हो पाती। अब जैसा नेतृत्व है, सबल नेतृत्व है, विश्व को ने, विश्व का नेता बनने की कुशलता भी और कूटनीति भी ऐसे नेतृत्व में है, तो निश्चित रूप से शस्त्र और शास्त्र मिलकर के राष्ट्र को विश्व गुरु के पथ पर निश्चित रूप से ले जाने में सक्षम है। आइए वाणी को विराम दूं, उससे पूर्व स्वरचित दो दोहे दे देता हूं। लड़ते वीर युद्ध सभी, लिए शस्त्र सब हाथ, देश प्रेम का पाठ पढ़ ले शास्त्र का साथ। देश प्रेम का पाठ पढ़ ले शास्त्र का साथ, जो शास्त्र ना जानता वह अंधा कहलाए, कोई पकड़े हाथ को हाँक उसे ले जाए। इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम। ओम इति शम। धन्यवाद।